आज मैं बात करूँगी हमारी आधुनिक सोच और वैज्ञानिक तरक्की ने हमें आखिर कहाँ लाकर खड़ा कर दिया। हम समृद्ध व उन्नत तो हुए, मगर समाज का खांचा बिगाड़ दिया। स्वतंत्रता के नाम पर बेशर्मी का लबादा ओढ़ लिया और मानवता के नाम पर हो रहा है नंगा नाच। लोगों के आपसी और सामाजिक रिश्ते बिगड़ रहे हैं। एक मशहूर कहावत, बदनाम तो हुए, पर नाम तो हुआ। इस कथन का अनुसरण करने वाले बहुत हैं, जिसे देखो दूसरों का गला काटने में लगा है। दूसरे शब्दों में हिंसा की तर्ज पर चलने वाले देश में पहले से ही बहुत है। अब तो झूठ, धोखाधड़ी, भावनाओं से खिलवाड़ का दौर आया है। लोग धड़ल्ले से बेशर्मी के साथ कर रहे हैं इन हथकंडों का प्रयोग। कमाई और सफलता का सफ़र तो हर दौर में ही कठिन रहा है। हम कहते हैं कि अब महँगाई आसमान छू रही है, बेशक छू रही है और लोगों का अपने घर का खर्चा चलाना भी मुश्किल हो रहा है। ऊपर से बढ़ती जनसंख्या की मार, उत्पादों की बेहिसाब खपत, वेस्टेज, होर्डिंग, कालाबाजारी, राजनीतिक भ्रष्टाचार, धार्मिक दंगे, लूटपाट, महामारी की मार देश की आर्थिक व्यवस्था की कमर तोड़ रही है। ऐसा नहीं है कि पहले के दौर में ये सब नहीं होता था, परंतु तुलनात्मक रूप से अल्पसंख्यक था ये सब। अब आ गया है डिजिटल युग। इंटरनेट की बढ़ती मांग और कार्य सुगमता की सुविधाओं को देखते हुए हर वर्ग ने इसे अपना लिया है। वैज्ञानिक तरक्की को देखते हुए तो हमें लगता है कि हमारा देश एक एक कदम आधुनिकता की ओर बढ़ रहा है, हम उन्नत और खुशहाल हो रहे हैं। पर क्या वाकई में ऐसा हो रहा है? हाँ, हम आधुनिक तो हो रहे हैं, पर हमारी सोच आधुनिक बस उन बातों में है जो हमें सूट करती है और वो भी अलग अलग परिस्थितियों में भी अलग अलग हो जाती है, यानी परिवर्तित होती रहती है, गिरगिट की तरह। ये कैसी स्वार्थिक सोच है? जो गलत है वो यूनिवर्सली रॉन्ग है और जो यूनिवर्सली ट्रू है वो तो सत्य है ही। पहले तो हत्या होती थी, अब तो हत्या के लिए कोई प्रयास नहीं करना पड़ता, ना ही कोई साजिशें रचनी पड़ती है। बस आप किसी को धोखा दे दो, अपने जाल में फंसाकर उसका सब कुछ छीन लो, वो इंसान अपने आप ही आत्महत्या कर लेगा गले में फांसी का फंदा डालकर। लोग धोखा देते हैं, ऋण लेकर भी कृतज्ञता दिखाने के स्थान पर आँखें दिखाते हैं। आपको ये सोचने पर विवश करेगा ये कि परहेज सोचकर आपने बड़ी भूल कर दी। पहले भी ये सब होता था, मगर आधुनिक संसाधनों की सुगमता और कमी होने के कारण बहुत कम होता था। अब तो आप घर बैठे ही लूट सकते हैं। आपके बैंक अकाउंट पर कम जानकारी आपकी होने की वजह से आप यदि गलत लिंक खोल लें तो डाका पड़ सकता है आपके बैंक अकाउंट पर। सोशल प्लेटफॉर्म पर अजनबी से मित्रता हो जाने पर धोखा खाने पर।
कभी कभी उनकी झूठी बातों में आकर उनके प्रेम जाल में फंस जाने पर आपके साथ भावनाओं का खिलवाड़ होता है और बाद में ब्लैकमेलिंग। डार्क वेब का नाम तो सुना ही होगा आपने, जहाँ किसी की प्रोफ़ाइल को से लेकर आर्म्स और एम्यूनिशन, क्रिप्टो खरीद बिक्री, हैकिंग और बहुत से ऐसे गोरख धंधे होते हैं। डिजिटल करेंसी भी बिकती है। इससे यूज़र को कितनी परेशानियाँ उठानी पड़ती है। सोशल प्लेटफॉर्म पर महिलाओं से छेड़छाड़, डेटिंग, लव, रोमांस होता है और उतनी ही शीघ्रता से ब्रेकअप भी। मानसिक तौर पर जो हानि होती है, इसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते आप। ये प्रभावित व्यक्ति को आत्महत्या तक के लिए उकसा देती है। युवाओं और बच्चों पर अभिभावकों का उनके द्वारा चयनित स्ट्रीम के लिए पढ़ाई के लिए दबाव डालना, क्योंकि शर्मा जी की बेटी ने तो सीए किया है और उसका पैकेज भी एक करोड़ का है, तो आपकी इलेक्ट्रिकल स्ट्रीम से आप क्या कमा लोगे, बस बिजली मिस्त्री बन के रह जाओगे। ये दबाव जब हद से ज़्यादा बढ़ जाता है तो इससे छुटकारा पाने के लिए बच्चे ऐसे कदम उठाते हैं। बेटी या बेटे की उनकी मर्जी के विरुद्ध संबंध ऊँचे खानदान में जोड़ देना ताकि उनके व्यापारिक तौर पर भविष्य में फ़ायदे मिले। गैस घोटाला, फर्जी फाइनेंस और शेयर कंपनियों द्वारा साधारण जनमानस की जमा पूंजी लेकर रातों रात चंपत हो जाना, ये उन मिडिल क्लास और निम्न वर्गों के लोगों के सपने चूर चूर कर देता है जो हर दिन पाई पाई कमाई जोड़कर सिर्फ इसलिए इकट्ठा करते हैं ताकि परिवार को एक सुरक्षित और सुंदर भविष्य दे सके। मगर इस प्रकार की धोखाधड़ी हृदय को आघात पहुंचाती है और चिंता और कर्ज उन्हें आत्महत्या के लिए उकसाता है। इसी प्रकार बलात्कार, पार्टनरशिप में धोखा, चोरी, डकैती, ये सब भी अन्य कारण है जो आत्महत्या को बढ़ावा देते हैं। सूटेड बूटेड होने की आड़ में ठगी का कारोबार चलाते हैं शिक्षित लोग भी, उन्हें कम मत समझिए आप। LIC, share companies, demat account में उपभोक्ताओं के पैसे से उनकी जानकारी के बगैर ट्रेडिंग करना और फिर उन्हीं के पैसों के लिए उनको चप्पलें घिसवाना, ऑफिसों के चक्कर लगवाना और दस बार घुमाई के बाद एक आश्वासन का लेटर थमा देना कि वे जल्दी उनका पैसा रीगेन करने का प्रयास करेंगे। और इस झूठे बुलाव में उन कस्टमर की ज़िंदगी निकल जाती है और उनकी प्लानिंग धरी के धरी रह जाती है या फिर उन्हें कर्ज लेना पड़ता है और ना चुका पाने की हालत में आत्महत्या का रास्ता ही सरल दिखता है, जो कष्ट पा रहे व्यक्ति को आसान लगता है। बेटे बहू की जली कटी सुन सुनकर तंग आ जाने पर वृद्ध दंपत्ति भी आत्महत्या का सहारा लेते हैं। कई अधेड़ उम्र लोग भी महिलाओं को या कभी-कभी महिलाएँ भी पुरुषों को झूठे प्रेम में उलझाकर फाइनेंशियल का फायदा उठाते हैं और कुछ तो शारीरिक भी हो जाते हैं। पूरी तरह से निचोड़ लेने के पश्चात उनको दूध में से मक्खी की तरह निकाल फेंकते हैं। ऐसा युवा वर्ग में तो बहुधा होता है और ये रिजेक्शन न सह पाने की हालत में उनको आत्महत्या के लिए उकसाता है। हम बड़ी-बड़ी बातें तो करते हैं कि आत्महत्या करना कायरता है, पाप है, जुर्म है, बात तो सही है, परंतु इसकी नज़र, इसकी वजह कहीं ना कहीं हम ही होते हैं। मैंने तो बचपन में ये सुना था अपने स्कूल शिक्षक से, किसी भी समस्या का समाधान आ, उसकी जड़ तक जाकर करो। समस्या का समाधान करना है तो जड़ से खत्म करो। शिक्षक जो कि ईश्वर और माता पिता के पश्चात मानव सभ्यता के तीसरे गुरु व पथ प्रदर्शक हैं, उन्हें सर्वप्रथम समाज के लिए उदाहरण स्वरूप प्रस्तुत होने के लिए पहले स्वयं को ही काबिल बनाना होगा। आज के दौर में तो शिक्षक को भी स्वयं में सुधार लाने की आवश्यकता है। सुनते ही रहते हैं आए दिन कि कैसे विद्यालयों, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में बच्चों को मेंटल प्रेशर दिया जाता है। हॉस्टल वाले बच्चों को अच्छी फ़ीस चुकाने पर भी पूरी भरपूर और पौष्टिक व स्वादिष्ट भोजन की उचित व्यवस्था नहीं मिलती। और अभी तो महामारी के पश्चात बच्चों को बहुत कुछ झेलना पड़ रहा है, जिसके बारे में अलग से किसी दिन बात करूँगी। हम सिर्फ़ ज्ञान पेलते हैं और जब दूसरे को समझाकर कि आत्महत्या करना कायरता है, वापस अपने घर लौटते हैं तो अपनी बहू के साथ सौतेला व्यवहार करते हैं। आपके बेटे बेटी की तो फिर भी उम्र है रोमांस करने की, मगर आपकी बाहर वाली यानी कि आपकी बुढ़ापे की गर्लफ्रेंड आपको बार बार मैसेज और कॉल करती है। जनमानस को भाषण देने वाले राजनेता कि सनातन धर्म और हमारे संविधान के अनुसार एक पत्नी का प्रावधान है और स्वयं की रहनी और करनी भ्रष्टाचार की पराकाष्ठा को पार करती है। मैं जानती हूँ कि मैं जो कह रही हूँ वो सब करना इतना आसान नहीं। हर सिस्टम के लूप पॉइंट्स को ठीक करके सुंदर व सुदृढ़ बनाना इतना आसान नहीं होता, पर हम प्रयास तो कर सकते हैं। आत्महत्या जैसे जघन्य अपराध को जड़ से खत्म करना होगा और वो तब होगा जब हम सुधरेंगे। समाज का हर व्यक्ति ये दायित्व खुद लेगा कि वे कभी ऐसी कोई परिस्थिति उत्पन्न नहीं होने देंगे कि वो किसी की आत्महत्या का कारण बने।